Hello guys, welcome back to YouTube channel. मैं आप लोग का दोस्त और चैनल का होस्ट तो दोस्तों फाइनली इस वीडियो के अंदर जो है ना मैं आप लोग का एक मेन डाउट क्लियर करने वाला हूँ Gangstar New York Mobile game को लेकर के। और दूसरी चीज़ मैं आप लोग को गेम लॉफ्ट की इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ। अभी जो है ना दोस्तों गेम लॉफ्ट का एक इवेंट जो है वो हुआ था, उसके अंदर जो है क्या इन्फॉर्मेशन आई है और इस गेम को लेकर के क्या डिटेल्स है, सारी की सारी इस वीडियो के अंदर कवर मैं करने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूरा एंड तक एकदम ध्यान से देखते रहना अगर आप इस गेम के आप वेट कर रहे हो और अगर आपको ये गेम खेलना है तो ठीक है। जल्दी से कर दो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे चैनल के ऊपर पहली बार आए हो तो अभी के भी सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर से प्रेस कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर दोस्तों आपके लिए मैं सारे के सारे एंड्रॉइड और पीसी गेमिंग के वीडियोस एकदम जल्दी लेकर के आ जाता हूँ। और दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करोगे ना तो गारंटी देता हूँ यार फायदे में जरूर से रहोगे। तो चलिए गाइस अब शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो जिसमें जी एन वाई मोबाइल की इन्फॉर्मेशन है। तो आप लोग वीडियो को एकदम ध्यान से देखिए। तो चलिए यार सबसे पहले तो जो है आप लोग का मैं डाउट क्लियर करता हूँ जो सबसे बड़ा मेन है आज की तारीख में, और वो है भाई कि पीसी को लेकर के जो ये गेम है वो ऑलरेडी रिलीज्ड हो चुका है। मेरे को व्हाट्सअप पे और प्रीवियस जो मैंने वीडियोस बनाए हैं इस गेम के ऊपर मेरे को कई सारे कमेंट देखने के लिए मिले। कुछ बोलते हैं यहाँ पे कि भाई गेम जो है वो ऑलरेडी पीसी में आ चुका है, और इसके साथ साथ बहुत सारे लोग ये भी बोलते हैं कि भाई गेम जो है वो ऑलरेडी दिसंबर 2021 के अंदर ही पीसी के अंदर रिलीज़ कर दिया गया था, तो मोबाइल में अभी तक इन्होंने लॉन्च क्यों नहीं किया। तो ये बात यहाँ पे कई सारे लोगों के माइंड के अंदर है। और एक बात मैं आप लोग को यहाँ पे बता दूँ कि जो ये वाली बात है कि मोबाइल में अभी तक इन्होंने गेम को लॉन्च नहीं किया, सही बात आप लोगों की नहीं किया हुआ है मोबाइल में अभी तक के गेम लॉन्च। लेकिन जो लोग ये बोल रहे हैं कि भाई पीसी में ये गेम लॉन्च हो चुका है दिसंबर 2021 के अंदर ही, वो सबसे ज़्यादा यहाँ पे गलत है, क्योंकि उसका प्रूफ मैं आप लोग को देता हूँ। यहाँ पे स्क्रीनशॉट आप लोग खुद देख सकते हो, ये ऑफिशियल स्क्रीनशॉट है स्टीम की वेबसाइट का। आप आप लोग यहाँ पे देख लो, स्टीम के ऊपर ये गेम अवेलेबल है ही नहीं, सीधा सीधा स्टीम के ऊपर ये गेम अवेलेबल नहीं है। दूसरी चीज़, इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है Gangstar New York की पीसी वाली, उस पर भी आप लोग जा करके देख लेना, वहाँ पे सिर्फ आपको रजिस्टर का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। तो फिर यार आप लोग कहाँ से बोल रहे हो कि भाई गेम ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है। मेरे को लगता है यहाँ पे आप लोगों ने किसी दूसरे यूट्यूबर्स के वीडियोस देखे होंगे, वहाँ पे जो गेम प्लेस आपको दिखाए जाते हैं, और अगर कोई यूट्यूबर आपको लिंक देता है how to download की, तो वो देखो यार, मेरे को मैं आपको डेफिनेटली प्रूफ के साथ में यहाँ पे बोल सकता हूँ कि वो पूरी तरीके से गलत है। Gameplay जो है भले ही वो सही है, जो Gameplay आपको दिखाए जाते हैं वीडियोस के अंदर वो सही है, वो अल्फ़ा वर्जन जो उसका आया था पिछले साल नवंबर 2021 के अंदर, उसके Gameplay वो लोग रिकॉर्ड किए हुए हैं और अभी भी जो है वो डालते हैं। लेकिन लिंक अगर मैं बात करूँ यहाँ पे डाउनलोड की, तो वो बिल्कुल तरीके से गलत है। वो आपको तरह तरह की वेबसाइट के ऊपर लेकर के जाते हैं और जो है वो तरह तरह के पॉपअप्स यहाँ पे ओपन होते हैं और तरह तरह के एडवर्टाइजमेंट दिखते हैं, उससे उनको पैसा मिलता है, आपका कुछ भी यहाँ पे होता फ़ायदा नहीं है। तो इस वजह से मैंने आपको प्रूफ बता दिया, स्क्रीनशॉट दिखा दिया स्टीम का, पूरी तरह से गेम अभी तक के लॉन्च हुआ हुआ किसी भी डिवाइसेस के अंदर नहीं है। कोई भी डिवाइस रहने दो, एक में भी आपको ये गेम देखने के लिए नहीं मिलेगा आज की तारीख में। इसके सर्वर्स ओपन नहीं है बिल्कुल तरीके से, ठीक है। दिसंबर की जो बात है वो पूरी तरह से जितने भी वेबसाइट्स के ऊपर जो भी ऑफिशियल लीकर के थ्रू या कोई यूट्यूबर के थ्रू आपको देखने के लिए मिलती है वो पूरी तरह से गलत है, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग का ये मेन डाउट मैंने क्लियर कर दिया। अब आप मेरे से पूछेंगे कि भाई इवेंट के बारे में कुछ बताओ यहाँ पे, तो देखो सबसे अभी बड़ी बात जो है यहाँ पे वो है इवेंट की। जो गेम लॉफ्ट का इवेंट हुआ है, आपको मैं स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ यहाँ पे, उस इवेंट के अंदर जो है ना इन लोगों ने ये ही सिर्फ चार गेम्स की अनाउंसमेंट यहाँ पे किया हुआ है। एक तो डिज्नी का गेम है और दूसरा जो गेम है एक रेसिंग टाइप जैसा जो है वो गेम है अपना डिज्नी वगैरह का ही है वो भी। और जो तीसरा गेम है वो तो यार असफाल्ट एट एयरबन को लेकर के यहाँ पे उन लोगों ने अनाउंसमेंट किया हुआ है। और चौथा जो है आप लोगों ने यहाँ पे स्क्रीनशॉट के अंदर देख लिया। तो यही बस इवेंट के अंदर ये चार जो चीज़ें हैं ना ये उन लोगों ने अनाउंस करी। न्यू गेम का जो उन लोगों ने ट्वीट किया था यहाँ पे कि भाई new game is waiting for you, वो सीधा सीधा यही गेम था डिज्नी का। कई सारे लोग समझ रहे थे कि भाई Gangstar New York का जो है वो यहाँ पे अनाउंसमेंट करने वाला गेम लॉफ्ट वाले, तो मैंने आपको देखो प्रीवियस वीडियो के अंदर बता दिया था क्लियरली कि वो Gangstar New York का बिल्कुल भी अनाउंसमेंट करने वाले नहीं है और पूरी तरह से मेरी बात यहाँ पे सही निकल चुकी है। अनाउंसमेंट क्या भाई, एक ट्वीट तक उन्होंने गेम लॉफ्ट वालों ने Gangstar New York का यहाँ पे नहीं किया। तो यही होता है यहाँ पे, आप लोगों को समझना चाहिए बिल्कुल तरीके से कि भाई देखो गेम लॉफ्ट जो है ना पूरी तरह से यहाँ पे साइड में कर चुका है इस गेम को। देखो जब ये गेम को उन लोगों ने अल्फा वर्जन दिया था ना फर्स्ट वाला नवंबर 2021 में, तभी भी उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पे और कहीं पर भी कोई भी अनाउंसमेंट किया नहीं था। ये ऐसा क्यों कर रहे हैं वो तो यार मेरे को भी नहीं पता, गेम लॉफ्ट वाले ऐसा क्यों कर रहे हैं वो तो उन्हीं को पता होगा। और दूसरी चीज़ मैं आप लोग को बताऊं यहाँ पे, तो एक तरीके से जो है ना दोस्तों इसको साइड में कर चुके हैं पूरी तरीके से गेम लॉफ्ट वाले। इतना अच्छा गेम है यार ये गेम Gangstar New York, आप लोग Gameplay के अंदर देख ही सकते हो उसके ग्राफिक्स और इसको खेलने में कितना मज़ेदार जो है वो अपने को मज़ा आएगा। और मोबाइल में जब आ जाएगा तो यार कितनी कमाल की बात होगी, मैं आपको बता ही नहीं सकता यहाँ पे। तो इस वजह से क्यों ये तरीके से ये लोग गेम को डिले पे डिले करते जा रहे हैं, इसका तो सवाल का जवाब सिर्फ गेम लॉफ्ट के पास में ही होगा। खैर आने वाले टाइम की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो देखो अक्टूबर नवंबर के अंदर पीसी को लेकर के यहाँ पे इसके ज़रूर से जो है वो बीटा वर्जन आपको देखने के लिए मिल सकते हैं, मिल सकते हैं मैं बोल रहा हूँ, मिलेंगे ये नहीं बोल रहा हूँ। वर्ड का भी यहाँ पे डिफरेंस आपको समझना चाहिए, ठीक है। तो देखते हैं अक्टूबर नवंबर में अल्फ़ा वर्जन इसका आता है या फिर नहीं आता है। पीसी को लेकर के बीटा आ जाए तो बहुत अच्छी बात है। और मोबाइल की अगर मैं बात करूँ यार तो वो तो यार अभी आप लोग भूल ही जाओ, बहुत ज़्यादा टाइम है। नेक्स्ट ईयर में भी मेरे को ऐसा लग रहा है कि एंड तक के ही वो रिलीज़ किया जाएगा। देखो मैंने आपको ऑलरेडी बोला, अगर आप मेरे रेगुलर व्यूवर हो तो आपको पता होगा कि मैंने कई सारे वीडियो के अंदर ये बोला है कि हर डेवलपर जो है, मोस्ट ऑफ the developers आजकल करके आ रहे हैं कि गेम्स को खींच रहे हैं।
बहुत लंबा खींच रहे, 2 साल, 3 साल, 4 साल, कोई कोई डेवलपर तो 5-5 साल तक के इस कोई कोई गेम को उनका खींच रहा है। तो ये यहाँ पे दोस्तों पूरी तरह से चल रहा है हर एक डेवलपर का। आप लोग सबसे बड़ा एग्जांपल अगर मैं ऐसे पूछोगे तो वो है Valorant mobile game. Valorant mobile का अनाउंसमेंट हुआ है 2019 के अंदर, गेम आज तक के लॉन्च नहीं हुआ। कितने साल हो गए? 3 साल हो गए। 3 साल में गेम आपको देखने के लिए नहीं मिला वैलोरेंट मोबाइल। और इसी तरीके से सारे के सारे गेम्स डिले हो रहे हैं। Call of Duty Warzone mobile भी डिले हो गया, वापस से अब बोल रहे हैं कि भाई 2023 में आएगा, जबकि बात थी 2022 में रिलीज़ करने की, लेकिन अब डिले कर दिया। तो इस वजह से गेम लॉफ्ट से आप लोग क्या उम्मीद रख सकते हो। एसफाल्ट 9 लीजेंड्स की अगर हम बात करूँ यहाँ पे, तो वो गेम जो है वो आपको देखने के लिए मिला था यार 2018-19 के टाइम पे, लेकिन उसका अनाउंसमेंट उन लोगों ने किया था 16 के एंड में या फिर 17 में, डेढ़ दो साल तक के यहाँ पे वेट का आपको करने लगाया था। तो आप लोग Gangstar New York का तो समझ ही जाओ, आराम से 2-3 साल ये लोग इसको खींचेंगे और उसके बाद जाकर के ही ग्लोबल वर्जन आपको पीसी कंसोल्स और मोबाइल में भी देखने के लिए मिलेगा। तो इस वजह से अभी मोबाइल के बारे में आप लोग ज़्यादा सोचो मत, पूरी तरह से इस गेम को आप, आप लोग भी जो है ना इस गेम को साइड कर दो, क्योंकि हम जितना ज़्यादा इस गेम को भूल जाएंगे ना यार, उतना ही जल्दी गेम अपने को देखने के लिए मिलेगा। होता क्या है ना कि भाई हम लोग अगर बहुत ज़्यादा गेम का जो है वो रिक्वायरमेंट होता है अपने को, बहुत ज़्यादा जो है वो गेम अगर ट्रेंड में होता है ना, तो भाई डेवलपर ये गेम को खींचते हैं, ज़्यादा लंबा जो है वो यहाँ पे वेट होता है। तो अगर आप लोग गेम को भूल जाओगे ना तो ज़रूर से वो तुरंत देखने के लिए मिल जाएगा। देखो मैं प्रैक्टिकल यहाँ पे जो है वो बात करता हूँ वीडियो के अंदर, जो न्यूज़ है बाकी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाओ आप लोग, बड़ा चढ़ा करके अगर मैं आप लोग को बता दूँ तो मेरे को व्यू मिल जाएगा, लेकिन आपका फ़ायदा यहाँ पे होगा नहीं। तो जो सही बात है वो आपको समझनी ज़रूरी है, ठीक है। तो ये बात है यहाँ पे अभी पूरी तरह से नेक्स्ट साल के अंदर ही मोबाइल के लिए गेम रिलीज़ किया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो के अंदर इतना ही। मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताया गेम लॉफ्ट की भी और इस गेम की भी। तो वीडियो का अगर आपको अच्छा लगा तो उससे लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट्स कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन को जोर से प्रेस कर दीजिए। चलिए गाइस, मैं मिलता हूँ आप लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, bye friends.